अस्सलाम आज इस वीडियो में factorial के psudo code को देखना है और उसके dry run को देखना है। तो जो factorial है ये हमारे पास recursive case के अंदर आता है। जो प्रीवियस वीडियो थी मर्ज सॉर्ट की, तो वो भी हमने recursive case के ऊपर ही की थी। तो जो अब हम काम करने जा रहे हैं वो recursive case के ऊपर काम करने जा रहे हैं, ठीक है। तो रिकर्सिव होता क्या है, जो अपने फंक्शन को अपने आप खुद कॉल कर ले, कि इसको एक तरह कह सकते हैं कि ये अपने आप को एक लूप चलाता है जो कि इटसेल्फ अपने आप को कॉल करता है, ठीक है। ये इटसेल्फ अपने आप को कॉल कर रहा होता है तो ये कहलाता है recursive case. तो चलिए अभी हमने पहले factorial का psudo code लिखना है, तो psudo code लिख लेते हैं factorial का। तो पहले इसका मैकेनिज्म देख लेते हैं कि किस तरह काम करता है। अगर मैं कोई एक नंबर ले लूँ एन, ठीक है, और उसको हम factorial में ले लेते हैं तो वो क्या होता है। जैसे कि अगर हमने मान लें कि फाइव factorial लिया है, फाइव होगा, फिर फाइव के बाद ये हमारे पास आंसर दे देता है वन ट्वेंटी आंसर दे देता है, ठीक है। अब ये कैसे देता है इसका मैकेनिज्म समझना है। तो ये काम किस तरह कर रहा होता है, बिल्कुल इस तरह काम करता है कि जो भी नंबर आता है फाइव को वो ब्रेक कर देता है और फोर factorial के अंदर, ठीक है। देन ये काम इस तरह करता है five into four into three factorial and so on. कब तक करता रहेगा, जब ये five into four into three into two into one factorial ना हो जाए, ठीक है। जब हम वन factorial के ऊपर आएंगे तो हम वहाँ पे आकर रिटर्न करवा देंगे वन, ताकि सब नंबर को मल्टीप्लाई करवा दे और हमारा आंसर आ जाए। तो चलिए अब इसका कोड लिखते हैं ताकि जब लिखेंगे तो और ज़्यादा समझ में आएगा कि हम कर क्या रहे हैं। तो सबसे पहले तो हमने जब recursive फंक्शन बनाना है तो एक हम फंक्शन बना लेते हैं factorial का। factorial ले लिया जिसका एक आर्ग्यूमेंट आएगा, ठीक है। जैसे कि फाइव आ गया, फोर आ गया, तो इसका एक आर्ग्यूमेंट आएगा और अब उसके मुताबिक हमने सॉल्व करके देखना है। अगर python के फॉर्म में लिखेंगे तो आपको यहाँ पे डेफ लिखना पड़ेगा, तो मैं लिख लेता हूँ डेफ भी यहाँ पर, वरना आप फैक्ट भी लिख सकते हैं बस सिंपल psudo code के लैंग्वेज के अंदर। आ, तो अब आपको करना क्या है यहाँ पर, अब आपने यहाँ पर सिंपल देखना ये है कि अब आपको करना क्या था, इन मैकेनिज्म को फॉलो करना है। तो जिस तरह मुझे वन चाहिए, पहले मैं वन के लिए काम कर लेता हूँ। इफ़ अगर मेरे पास एन की वैल्यू वन हो जाए, ठीक है, अगर एन की वैल्यू मेरे पास आए ही वन, और ये केस ज़रा लाजमी है, अगर एन की वैल्यू और किसी ने गलती से ज़ीरो डाल दी तो आना क्या चाहिए आपके पास, तो रिटर्न कर दो, रिटर्न करवा दो वन, कि आपके आंसर में भी क्या है। अगर जब हम ज़ीरो factorial पे डालते हैं तो हमारे पास आंसर क्या आता है, वन आता है। तो हमने इस केस को भी देखते हुए काम करना है। और मैंने क्यों लगाया है, <clears throat> अगर वन हो, ठीक है, तो ये कर दो, अगर ज़ीरो हो तो ये कर दो। अगर ये बाद औक़ात अगर ये वैल्यूज़ मैच ना करें ज़ीरो और वन में से, फोर सपोज के सिर्फ वन आ रहा है, आर्ग्यूमेंट में ज़ीरो नहीं आ रहा, तो ये प्रिंट करवा देगा। और गेट का ये फ़ायदा होता है। तो अब हमने क्या करना है, एल्स के लिए काम करना है। एल्स क्या करेगा, वो रिटर्न करवा देगा वो चीज़ें जो कि हमें इस फॉर्मेट में चाहिए। नंबर आए, ये देखें ये नंबर था और नंबर में से एक माइनस करवा दे और उसका factorial, ठीक है। तो मैं कह सकता हूँ नंबर आया और उसका जो भी recursive फंक्शन है फैक्ट के नाम से मैंने बनाया है factorial, उसमें से एक माइनस कर दो तो ये रिटर्न करवा दे। मीन्स के five into factorial of five minus one four, means के एन इंटू फोर factorial. ये अपने आप को रिकर्सिव कॉल करते हैं तब तक कॉल करेगा जब तक वन ना आ जाए, ठीक है। तो ये हमारा सिर्फ psudo code था जो कि सिर्फ चार लाइन पर मुश्तमिल था। तो अब हम इसका dry run करके देख लेते हैं ताकि चीज़ें और अच्छे से क्लियर हो जाएँ और अंडरस्टैंडिंग अच्छी से हो जाए। तो इसका dry run कर लेते हैं, ठीक है। तो dry run कर लेते हैं इसका। तो मैं एक नंबर ले लेता हूँ फोर। तो जो factorial के अंदर जो वैल्यू आएगी मैंने कंसीडर कर लिया कि फोर आ रही है, ठीक है। जब फोर आएगी तो सबसे पहले हमने यहाँ पे भी दोबारा लाइन लिख लेते हैं, line two, line three, line four, ठीक है। इफ़ वाली जो कमांड है वो आपकी तो एग्जीक्यूट होगी नहीं, सीधा कहाँ आएगा वो एल्स के अंदर आएगा। एल्स का जब कंडीशन वो होगी तो आपके पास रिटर्न में क्या रहेगा, मैं रिटर्न की लाइन नहीं लिख रहा तो सिंपल यहाँ पे फोर लिखूंगा और into fact of n minus one. अब एन माइनस वन मतलब कि फोर माइनस वन, तो which is equal to four into factorial of three, ये आ गया। अब जो ये वाला आर्ग्यूमेंट है फैक्ट ऑफ थ्री, ये दोबारा अपने आप को इटसेल्फ रन करवाएगा। ये factorial ऑफ थ्री यहाँ पे आएगा वापस, तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरह दिखेगा जिस तरह पिछली वीडियोस के अंदर हमने देखा था कि जो भी factorial ऑफ थ्री है वो क्या आएगा। अब फैक्ट ऑफ थ्री में वो चला गया, तो ये लाइन में दोबारा लिख रहा हूँ, वैसे लिखने की नीड नहीं है। तो ये क्या करेगा, इफ़ की कमांड को तो एग्जीक्यूट नहीं करवाएगा, वो एल्स की कमांड को एग्जीक्यूट करवाएगा। जब एल्स चलाएगा तो जो भी हमारे पास वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी, रिटर्न करके three into factorial of two, ठीक है। तो ये जो आंसर है वो इसका आंसर आया। तो जब हम आंसर निकालते जाएंगे तो हम इसको बैकवर्ड अपने आंसर को फ्लिप करते जाएंगे। तो अब इसको चलते हैं लाइन नंबर नाइन की तरफ। अब ये factorial ऑफ टू दोबारा इटसेल्फ अपने आप को कॉल करेगा, तो factorial ऑफ टू अपने आप को कॉल कर रहा है दोबारा, और जो इफ़ की जो कमांड है वो नहीं एग्जीक्यूट होगी क्योंकि एन की वैल्यू वन नहीं है अभी। तो इलेवन नंबर लाइन पर एन, तो जो एल्स है, तो एल्स क्या कर रहा है, two into factorial of one को। अब ये अपने आप को दोबारा कॉल करेगा factorial ऑफ वन। तो अब आपको याद होगा जो factorial ऑफ वन जब एन वन हो जाएगा तो कौन सी लाइन को एग्जीक्यूट करेगा, इफ़ वाली लाइन को। तो अब इफ़ वाली लाइन एग्जीक्यूट होगी, तो जिसमें मुझे क्या मिल जाएगा, n is equal to is equal to one हो गया, तो रिटर्न कर देगा मुझे वन। अब हम इसका आंसर बैकवर्ड लेके जाएंगे, ठीक है। तो जो factorial ऑफ वन का आंसर क्या आया है, जो factorial ऑफ वन का आंसर क्या आया है वन, इसका आंसर क्या आया है मेरे पास वन, तो इसको इन सिंपली मैं लिख सकता हूँ टू इंटू वन, ठीक है। और अब आपने यहाँ देखा कि factorial ऑफ टू का आंसर आ गया है टू इंटू वन, तो जो ये वाला आंसर है वो कहाँ चले जाएगा, फ्लिप होके यहाँ जाएगा, और हम इसकी जगह क्या लिखेंगे two into one factorial of two. अब इसको चलो सम कर लेते हैं, तो ये क्या बन जाएगा, थ्री एज इट इज़ रहा, और factorial ऑफ टू का answer two into one which is six, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ गया सिक्स। तो मैं यहाँ पे factorial ऑफ थ्री का आंसर मैं लिख देता हूँ यहाँ पर कि सिक्स आंसर है इसका। तो factorial ऑफ थ्री का आंसर क्या है मेरे पास सिक्स, तो इसको मैं इन शॉर्ट लिख सकता हूँ four into six which is twenty four. और आपने कैलकुलेटर में डाल के देखें आपका आंसर भी factorial ऑफ फोर आपके पास ट्वेंटी फोर ही आएगा, ठीक है। तो ये इसका सिंपल सा psudo code था और इसका dry run था। अगर हम इसकी time complexity की बात करें तो ये भी काफ़ी ईजी है और काफ़ी इजीली इसको हम कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर भी बेस केस और recursive case ही अप्लाई करते हैं असल में। तो अब जब हम बात करते हैं इसकी time complexity की, तो time complexity जब हम सिंपल देखेंगे तो ऐसा करते हैं हम इसको पेज चेंज कर लेते हैं पहले। तो पेज चेंज कर लेती है और सिंपल इसे देख भी लेते हैं कि हम किस तरह अपना काम को और अच्छे से परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। time complexity के लिए जब हम time complexity फाइंड आउट करेंगे तो सबसे पहले तो हमें लिखना पड़ेगा कॉस्ट वगैरह, तो जो हम लिख लेते हैं जो कि हम सिंपल अपना काम करते हैं। तो यहाँ पर मैं time complexity की हेडिंग डाल लेता हूँ, ठीक है, और सिंपल यहाँ पर कॉस्ट और यहाँ पर टाइम, नंबर ऑफ टाइम आ गया। तो यहाँ पर अगर मैं देखूँगा तो मुझे कितनी लाइन्स दिख रही हैं, line number one, line number two and ये लाइन नंबर थ्री। तो मीन्स के मेरे पास तीन लाइन है, C one, C two and C three, ठीक है। और यहाँ पर भी हम ऐसा करते हैं, एक बेस केस बना लेते हैं, क्योंकि रिकर्सिव के अंदर हमने देखा था कि बेस केस बनता है और एक और कौन सा बनता है, recursive case, C U R S हो जाएगा recursive case, ठीक है। एंड यहाँ पर हम लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो सी वन सी टू, जब हम recursive case की बात करते हैं तो सी वन सी टू तो एग्जीक्यूट नहीं होंगे, क्योंकि ये एक ही मरतबा एग्जीक्यूट होंगे ये दोनों लाइंस, ठीक है। जब recursive case में एग्जीक्यूट नहीं होते, recursive case में सिर्फ एल्स वाली जो वैल्यू होगी वो आपकी बार बार मूव हो रही होगी। और इसका एक तरीका बताया था मैंने देख के किस तरह हम इसको recursive case के अंदर लिखेंगे। जो भी आपका फंक्शन है इसको आपने देखना है कितनी मरतबा एग्जीक्यूट हो रहा है, कितनी मरतबा, एन माइनस वन टाइम। तो बस आपने T of N minus one लिख देना है। तो जो भी हम काम करेंगे वो इस ब्रैकेट के ऊपर काम करेंगे कि ये कितनी मरतबा एग्जीक्यूट होगा।
और अगर हम बेस केस की बात करें तो बेस केस के अंदर सिर्फ ये एक मरतबा एग्जीक्यूट होगा, ये दोनों लाइन, क्योंकि जब इफ़ की कंडीशन फॉलो ऑन होगी तो तभी हमारा रिटर्न वन प्रेस करेगा। तो यहाँ पर भी बेस केस के अंदर हम ये ज़ीरो लिख लेते हैं, बाकी वो ज़ीरो है। तो अब हमने जो काम करना है वो मेन काम है टी एन माइनस वन के ऊपर। तो अब हम इसको देखते हैं कि हम इसको परफॉर्म किस तरह करेंगे ऑपरेशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब हम जानते हैं कि जो टी ऑफ एन है वो किसके बराबर है। अगर time complexity की बात करूँगा रिकर्सिव और इसकी मिलाकर, तो मेरे पास एक कांस्टेंट वैल्यूज़ भी आएंगी, तो जो कि T N minus one plus C एक कांस्टेंट मुझे क्लियर करके देगा वो, ठीक है। अब जिस और इसको हम नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर वन का। और अब हमने काम करना है टी एन माइनस वन के लिए। जब हम टी एन माइनस वन के लिए काम करेंगे तो कितनी मरतबा रन होगा, एक माइनस। जैसे कि हमने यहाँ पर काम किया था dry run के अंदर, हर बार ये जब फोर था तो ये थ्री हो गया, फिर एन माइनस वन हुआ, फिर एन माइनस टू हुआ, फिर एन माइनस थ्री हुआ। तो ये बार बार एग्जीक्यूट कर रहा है अपने आप को। तो इसको हम इस तरह इनडायरेक्टली लिख सकते हैं कि ये N minus two time run होगा प्लस विद कांस्टेंट टाइम। अगर मैं इसकी वैल्यू को इक्वेशन वन में पुट करवा दूं तो क्या इक्वेशन आएगी मेरे पास, T N is equal to इसकी वैल्यू जो टी एन माइनस वन है इसको हम यहाँ पे प्लेस कर देंगे तो क्या बनेगा, T N minus two plus C, ये एक वैल्यू थी और ये plus C as it is. तो आपने यहाँ पर देखा T N minus two plus two C, ठीक है। तो ये आपके पास टी एन की वैल्यू है। तो अब हम इसे इक्वेशन नंबर टू का नाम दे देते हैं। अब हम टी एन माइनस टू के लिए काम करते हैं ताकि हम इसको जनरल वे में लिख सकें। जब टी एन माइनस टू की हम बात करेंगे तो कब तक रन होगा, T N minus three times, एक में से एक कम हो जाएगा दोबारा और प्लस एक कांस्टेंट टाइम। जब एन माइनस टू हुआ, जैसे कि factorial हमने यहाँ पे किया था, factorial में से एन माइनस वन हो गया, फिर N minus two, N minus three, ठीक है। तो बिल्कुल इसी तरह फंक्शन के अंदर भी हमने इसी तरह काम करना है और अब हमने इसकी वैल्यू पुट कर देनी है इसके अंदर। तो जब रखेंगे वैल्यूज़ तो क्या बनेगा, तो T N minus three plus C और इसका जो पहले से मौजूद है टू सी, तो एज इट इज़ रहा T N is equal to T N minus three plus three C. अब हम इसको जनरल वे में लिख देते हैं। अगर इसको जनरल वे में लिखना चाहूँगा मैं तो मैं इसको क्या लिखूँगा कि ये के, इसको मैं के से रिप्रेजेंट करवा देता हूँ, एन माइनस के टाइम रन हो रहा है और ये भी प्लस के सी टाइम रन हो रहा है, ठीक है। तो ये तो मैंने जनरल वे में इसको बना दिया और इसको मैंने इक्वेशन ए का नाम दे दिया। अब हम जाएंगे बेस केस की तरफ, क्योंकि अब हमने इसको एंड भी करना है तो एंड हमेशा बेस केस की वजह से ही होगा। तो बेस केस में आपने देखा कि time complexity वन ही है इसकी, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं time complexity ऑफ वन और इज इक्वल टू सारे के सारे कांस्टेंट हमें वैल्यूज देगा। जब इनको मल्टीप्लाई करवाएंगे तो क्या देगा, एक कांस्टेंट वैल्यू देगा। तो मैं इसको सी प्राइम से नाम दे देता हूँ, ठीक है। तो इसको मैंने सी प्राइम का नाम दे दिया।
अब हमने जैसे प्रीवियस वीडियो के अंदर किया था कि हमने जो time complexity ऑफ वन है और जो ये वाली वैल्यूज़ हैं ब्रैकेट के अंदर वाली, इनको कंपेयर करवाएंगे। तो क्या लिखूंगा, जब कंपेयर मैं करवाऊंगा n minus k is equal to one. दोबारा सुन लें, जब भी हम बेस केस को कंपेयर करवाते हैं recursive case के, तो हम उसकी time complexity के जो इनर ब्रैकेट्स होते हैं इनको कंपेयर करवाते हैं, ठीक है। अब हमें चाहिए क्या, के को सब्सटीट्यूट करवाना था मैं असल में, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ k is equal to n is equal to k plus one. तो आपके पास एक ये टर्म मौजूद है। अब हम करते क्या हैं, अब हम ये वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट करवाते हैं यहाँ पर और हमारा आंसर आ जाएगा। तो जो टी एन है, देखिए जो n minus k, n minus k किसके बराबर था, वन के, तो हमने वन रख दिया, प्लस प्लस अच्छा अब यहाँ पर इन टर्म ऑफ के लिखा हुआ है तो हम यहाँ से के की वैल्यूज़ निकाल सकते हैं। तो वो क्या कर सकते हैं हम यहाँ पर, और तो ये के प्लस वन था तो ये n minus one is equal to k, तो के की वैल्यू आ गई है हमारे पास एन माइनस वन। तो हम यहाँ पर अगर सब्सटीट्यूट करवाना चाहेंगे तो क्या हो जाएगा, n minus one into c, यही बनेगा। और टी ऑफ वन क्या है आपके पास, कांस्टेंट है, and is equal to n minus one of c. तो आपने इसका जो time complexity देखा वो क्या निकली है हमारे पास, जो इसकी time complexity है वो लीनियर है। कैसे पता चला कि इस ब्रैकेट में एन आ गया और वो बता रहा है कि इसका ऑर्डर ऑफ ग्रोथ क्या है, लीनियर है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ order of growth is linear, और इसका ग्राफ किस तरह बनेगा, इस तरह कुछ ग्राफ बनेगा, ठीक है। तो आप इसको इस तरह लिख सकते हैं। आई होप समझ आ गई होगी आज की वीडियो। और आज की वीडियो के अंदर एक पूरा का पूरा टॉपिक कंप्लीट हो गया है जिसका factorial का। तो आई होप समझ में आ गया होगा। अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर dry run समझ नहीं आया तो वो भी बता सकते हैं। बस आप जब dry run आप करेंगे तो आपके लिए time complexity निकालना बहुत ईजी हो जाएगा, क्योंकि आपको पता होगा कि आपका factorial ऑफ थ्री कैसा आया, factorial ऑफ टू कैसा आया। ये एन ही था आपके पास बेसिकली, इसको मैं थोड़ी सी और एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये एन था आपके पास, अगर आप इसी को अपना एक रेफरेंस पॉइंट बना लें और इसको आप अपना देखेंगे तो क्या हो रहा है, factorial ऑफ मीन्स कि एन में से टू जा रहे हैं, ठीक है। अगर आप इसको रिकर्स अपना जो रेफरेंस बना लेते हैं कि आपने ये अपने ये कांस्टेंट रखा हुआ है और आप बोलें कि ये कैसे आया, तो आप देखेंगे कि एन, अगर मैं एन में से टू माइनस कर दूंगा तो मेरे पास टू आ जाएगा। तो इस तरह हमने समझा time complexity के अंदर भी जब भी हम लोग कर रहे थे एन माइनस थ्री निकाला, अगर मैं एन माइनस थ्री को और लेके जाता तो एन माइनस फोर हो जाता है, बिल्कुल इस तरह जैसे कि एन माइनस टू टर्म थी हमारे पास, इसको जब और मैंने फॉलो अप किया तो एन माइनस थ्री हो गई और ये कांस्टेंट टर्म आ गया। तो बिल्कुल इसी तरह फॉलो अप कर करके आप अपना आंसर को वेरीफाई कर सकते हैं। Thank you.